कि नौश्कार दोस्तों पर फिर से स्वागत करते हैं हमारे यूट्यूब चनल ए र हूम्स में तो आज मैं आपके लिए फिर से पब्लिक की डिमांड पे एक जब्रतस विलाग लेकर के आगया हूं जो कि जेडी अपूरूड है साथ-चत असी वर्गज में बना हुआ है 15-48 बात करूंगा अंदर से जो कि आपको सब कुछ यहां पर आपको देखने को मिलेगा सारी ही बाते बताओंगा लेकिन उससे पहले मैं आपसे रिक्वाइस करना चाहता हूं अगर अभी तक आपने यूट्यूब चनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज बिना किसी देरी के मैं आपको इसका ऐलिवेशन दिखा जेता हूं कि ऐलिवेशन अब किस तरीके के देखने को मिलेगा तो देख पारे अप ऐलिवेशन कितना जबर्दस यहां पर आपको देखने को मिल रहा है जो कि काफी डिजाइनेबल यहां पर जो है ऐलिवेशन यहा यहां पर काफी एक अच्छा स्लोप बना करके दिया गया है पानी के अगर बात की जाए तो पानी का कनेक्शन जो है आपी के नाम भी करके दिया जाएगा पानी से डिलेबंट कोई भी प्रॉब्लम नहीं है सिवरेज के लिए भी यहां पर कुई खूद करके दी गई है सेफ्टी टैंक बना करके दिया गया है इन फ्यूचर कभी भी आप जो है सिवरेज में इसको जुड़वाना चाहें तो सिवरेज में भी इसे जो है आप आटेच करवा पाएंगे और जैसे ही आप अंदर की तरफ देखना भी पेंट हुआ हाथ नहीं लगा रहा हूँ लेकिन आपको देखने को बल रहा है जहां पर आप अपने गंबले वगयरा कोई भी समान यहां पर इजिली स्टोर कर पाएंगे अब हाइट के अगर बात करो तो यहां पर पार चेरिये में आपको घर की हाइट काफी अच्छी दी गई है हाइट से रिलेवन कोई भी प्रॉब्लम में आपको फेस करने को नहीं मिलेगा अब जैसी आप एंटर होते हैं तो एंटर होते समय पे यहां पर आपको वाटर टेंग का प्रोवीजन दिया गया है जो कि 6000 लिटर का वाटर टेंग प्रोवीजन है आप इजिली यहां पर अपना पानी से वगरा स्टोर कर पाएंगे इसका दोनो की दोनों साइट में बालकनी आप गली में आप अंदर बार कर सकते हैं और बेक साइट से वहां度 भी बंद कर रहा है लेकिन आप चाहें तो उसको तुड़वा करके गेट बनवा सकते हैं यहाँ पर जो है आप देख पारें कि काफी एक अच्छा डोर की क्वालिटी काफी अच्छी यूज की गई है काफी अच्छी सनमाइका यूज की गई है डिजाइनेबल सनमाइका है औ 14 बाए 16 का काफी एक बड़ा आपको यहाँ पर हॉल साइज मिल रहा है काफी सरे वीडियो के अंदर कमेंट आते हैं कि आप जो है साइज नहीं बताते हैं यहाँ बहुत डिसेन साइज है तो मैं कोशिश कर रहा हूँ आपको साइज बताने की 14 बाए और 16 का काफी एक अच् करेंट निकालकर मिलेगी इस साइज बताइस आपको बतार मुलेगा है और बतरूम जो है यहाँ पर अभी लया जैसे भी आप लेते हैं तो यह हैपको लगारantasा दिआ गया ऐस इस all के अंदर ही इस side में जैसे आप आते हैं तो यहाँ पर आपको kitchen मिल जाता है जो की modular kitchen है kitchen के अगर बात की जाए तो काफी spaces यहाँ पर kitchen मिल रहा है जो की आपको size की बात करूँ 5 by 5 by 8 का यहाँ पर जो है काफी decent size के अंदर आपको यहाँ पर kitchen मिल रहा है जो कि modular kitchen है साथ-साथ यहाँ पर आप चिमनी लगा सकते हैं यहाँ पर option दिया गया है चिमनी का दोस्तों यहाँ पर जैसे आप shift होते तो पानी से relevant कोई problem जैसे आप shift होंगे तो builder दोरा आपको जो है पानी का connection बिल्कुल free में करवा करके दिया जाएगा पिछी वीडियो में भी पानी का connection आपको ष्कावरी में घर्बा करके दिया जाएगा है तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि यहाँ पर काफी अच्छा size यहाँ पर दिया गया है तो size काफी अच्छा यहाँ पर मिल जाता है अब आप आपको ground floor पर यहाँ पर first room की तरफ लेकर के चल रहा हूँ जो कि आपको ground floor पर मिल रहा है और साथ बैक एड में काफी एक अच्छी gallery आपको मिल रहा है जिसे की properly ventilation और properly sunlight यहाँ पर हो रहा है अभी दिन के समय में कोई भी light जलाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है जो कि काफी एक अच्छा है यहाँ से ventilation और properly sunlight हो पा रहा है उपर की साइड में आप देख रहे हैं काफी एक अच्छा साथ आपको यहाँ पर force link लागा करके दी गई है फैन वगरा भी नहीं लगे है अभी लगा करके दे दिये जाएंगे साथ साथ यहाँ पर भी आपको इसी का जो है separately option दिया गया है इस साइड में आप देख रहे हैं काफी बड़ा window आपको दिया गया है जिससे की properly sunlight और properly ventilation हो पा रहा है यहाँ पर आप देखेंगे gallery पीछे की तरफ बना करके दी गई है इसे आप जो है washing area की तरह यूज कर पाएंगे multiple agencies को यूज कर पाएंगे जैसी आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर देखेंगे कितना अच्छा है कि यहाँ पर पीछे की side में जाल लागा करके दिया गया है जिससे कि आप पीछे की side में पीछे का view भी लेख सकते हैं और यहाँ से अपना door भी आप निकल रही है आप देख रहे हैं तो यहां से आप पीछे का गेट भी निकलवा सकते हैं चाहें तो आप उस गलीज के अंदर से भी निकल सकते हैं तो यहां से आपको यह option मिल जाता है कि दोनों सी site से आप इस गर को exit और enter दोनों ही site से आप कर पाएंगे अब मैं आपको जो है first floor पे लेकर के जा रहा हूँ जहां पर कि आपको दो bedroom यहां पर आपको मिलेंगे तो आजे ही है मैं आपको ओपर की तरफ लेकर के चलता हूँ लेकिन उससे पहले मैं आपसे request करना चाहूँगा अगर अभी तक आपने हमारे YouTube चैनल को subscribe नहीं किया है तो प्लीज अवारे चैनल को subscribe कर लिजे शेर किजिए अपने दोस्तों के साथ और bell लेकिन को दबा दीजे तक है आपको वीडियो को notification सबसे पहले मिल सके लाइक करना बहुत ज़रूरी है लाइक ज़रूर करे अब मैं कि अपको पह menor Indy कि इसके फ्लोर कर आगया हूँ शाइस की बात कर हूँ यहाँ पर भी आप ऐसे यूजा की तरह तरह भीשה बना सकते हैं या फिर आप से स्टोर रूम की तरह ब्योग्स कर बाएगिए हाइट कफी अच्छा दिया गया है, हाइट से रिलेवेंट कोई भी आपको प्रॉब्लम फेस सरने को नहीं मिलेगी, अब मैं आपको ले करके जा रहा हूं उसके second room की तरफ, room की अगर बात की जाए तो room size काफी decent है, 10 वाए, 10 का room size आपको यहाँ पर मिल जाता है, उपर के side मे काफी एक अच्छा for ceiling design दिया गया है, यह एक master bedroom में आपको दिखा रहा हूं, दोनों ही rooms के अंदर master bedroom है, यानि कि यह दोनों में attach में आपको bathroom मिल जाता है, वगर इसके अंदर आपको balcony है, और पीछे वाले में भी balcony है, यानि कि front side में भी balcony मिल जाएगी, और back side में भी balcony मिल ज अब मैं आपको bathroom के तरफ लेकर के आगया हूं, bathroom के size के अगर बात की जाए, तो काफी एक अच्छा size यहां पर bathroom का दिया गया है, जैसे कि आप देख पा रहे होंगे, काफी एक अच्छा size bathroom का मिल जाता है, अभी कोई भी sanitary बगर लगा करके नहीं दिए गई है, tabs बगर लग जैसे वहां से enter हुए, तो यहां पर wardrobe सबको मिल रहे है, wardrobe का size काफी अच्छा दिया गया है, जैसे कि आप देख रहे है, इस side से जो है, आपको काफी एक अच्छा ventilation का option दिया गया है, जो कि उस तरफ से निकल रहा है, तो ventilation से डिले में यहां पर आपको कोई भी problem face करने को नह साइड में facing है, तो आप आगे हैं, balcony के और balcony का size काफी अच्छा दिया गया है, इस side में आप देख पा रहे है, tap लगा करके आपको दिया जाएगा, आप washing area की तरह से use कर पाएंगे, यहां पर switch दिया गया है, बाहर के side से view दिखाने की कोशिश करूँगा, मैं आपको, काफी चौड़ा रोड यहां पर आपको मिल जाता है, बीच में जो है, आपको divider बना करके दिया जाएगा, पेड़ बोते वगरा, सारी ही चीज़े लगा करके दी गई है, काफी लोग यह जो है, यहां पर रह रहे हैं, तो यह ऐसी कोई problem नहीं है, कि मैं आपको किसी ऐसे जगह ऐसे जिए ज好了 रहा हूँ, जहां पर कोई भी लोग बाघ नहीं रहा है, मसावाट पूरी यहां पर आपको मिल रही है, अब मैं आपको इसकी तीसरे लूम की तरफ ले गरके चल रहा हूँ, जिसमें भी आपको बाल कनी मिलेगी, तो आज यह ही, आपको इसको तीसरे लूम क इस तरफ आपको ड्रेसिंग मिल जाता है इस तरफ आपको ड्रेसिंग मिल जाता लुए इस तरफ और इसदगा गया है उपर की साइड में वेंटिलेशन आपको डिया गया है और मैं आप आपको दिखा दूँ कि इस तरफ में जो है आपको अलमीरा यानि कि आपको waters बलागा करके दी गई है जो कि यहां से आप देख पाएंगे मैं आप लेके चल रहाँ इसके बालकनी के और जैसे कि मिया आपको बताएंगे कि इस fakat दो साथ साथ वाशिंग एरिये की तरह इसे यूस कर पाएंगे सभी प्रकार की जो है यहां पर सुभीध है आपको अवेलेबल है इस साइड में 30 फिट की रोड निकल रही है इस साइड से आपको नीचे की साइड से अपना डोर निकाल सकते हैं और दोनों ही फेसिंग मकान है तो सालिस का है सभी प्रकार की एमिनिटीज यहां पर आपको मिल जाती है लोन से डिलेवेंट कोई भी आपका क्वेशन है तो आप डिस्क्रिप्शन में दिये गए नंबर पर बिल्टर के जो नंबर है या फिर से एक्षे को नंबर है महां जाकर कि उन्हें कॉल कर सकते हैं जय हिंद वन्दे मात्रव